जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनु, पर आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि इंडियन नेवी पाकिस्तानी नेवी के तुलना में आकार में कई गुना बड़ा और कैपेबिलिटी में काफी ज्यादा आधुनिक है। इवन इंडियन कोस्ट गार्ड के पास भी जितना जहाज है, संभावित पाकिस्तानी नेवी के पास भी शायद उतना जहाज नहीं है। दोस्तों, इसके अलावा इंडियन नेवी के पास एक ऑपरेशनल aircraft carrier भी है और दूसरा aircraft carrier जल्द ही इंडियन नेवी को ऑपरेशनल हासिल भी हो जाएगा। पाकिस्तानी नेवी के पास aircraft carrier तो दूर का बात, डिस्ट्रॉयर जैसे महत्वपूर्ण जहाज भी नहीं है। पर दोस्तों, ताकत में इतना कमजोर होने के बावजूद Pakistan बड़की मारने में महारत हासिल करके रखा है। इवन जब भी इंडियन नेवी के aircraft carrier के बात कहा जाता है तो Pakistan के ज्यादातर यूट्यूबरों के मुंह से एक ही बात निकलता है और वो है C M four hundred A K G, जो कि Pakistan को China की तरफ से दिया हुआ एक anti-ship missile है, जिसे लेके Pakistan दावा करता है कि ये एक मिसाइल इंडिया के aircraft carrier को ध्वस्त कर सकता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि, कि सच में इन मिसाइलों के पास aircraft carrier या बड़े आकार के जहाजों को ध्वस्त करने का क्षमता है, और अगर है तो इससे अपने आप का रक्षा करने के लिए इंडियन नेवी के aircraft carrier और बड़े आकार के जहाजों के पास क्या कैपेबिलिटी है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, C M four hundred A K G जिस मिसाइल को लेके Pakistan के तरफ से इतना ज्यादा बढ़की मारा जाता है, वो असल में कोई पाकिस्तानी मिसाइल नहीं बल्कि चाइनीज मेड एक एंटीशिप क्रूज मिसाइल है। वैसे तो इसे क्रूज मिसाइल का दर्जा दिया जाता है, लेकिन क्रूज मिसाइल से अलग इसका behaviour short range ballistic missile जैसे है। दोस्तों, जिसे Pakistan में C M four hundred A K G anti ship missile कहा जाता है, उसका असल नाम China में S Y four hundred tactical ballistic missile है। इंडियन नेवी के aircraft carrier और बड़े आकार के जहाजों के डर से Pakistan द्वारा इन मिसाइलों को दो हज़ार सत्रह अठारह के दरमियान China से हासिल किया गया। Pakistan करीबन एक सौ मिलियन डॉलर के लागत से ऐसा साठ मिसाइल China से खरीदा है, जिसे China के बनाया हुआ जंग फाइटर सेवनटीन में ही इंस्टॉल किया गया है। पर इन मिसाइलों को China के तरफ से दो हज़ार बारह में ही Zhuhai air show में दुनिया के सामने लाया गया था। दोस्तों, इन मिसाइलों को काफी unusual मिसाइल कहा जाता है और मिसाइलों को लेके भी किया गया कुछ दावा काफी अनयूजुअल है, जिनमें से दोस्तों एक दावा है मिसाइलों के सुपरसोनिक होने का। दोस्तों, इसके असल हकीकत के बारे में भी आपको वीडियो में बताऊंगा, लेकिन पहले चलिए जानते हैं इन मिसाइलों के कैपेबिलिटी को लेके Pakistan और China के तरफ से क्या बढ़की मारा जाता है। दोस्तों, इन मिसाइलों को लेके कहा जाता है कि इसका वजन करीबन नौ सौ दस किलोग्राम के आसपास है, जबकि इनमें डेढ़ सौ से दो सौ किलोग्राम अलग अलग टाइप के वॉरहेड को लगाया जा सकता है। इसके अलावा मिसाइलों के रेंज को लेके भी ये कहा जाता है कि रेंज करीबन एक सौ से दो सौ चालीस किलोमीटर के बीच का है, जबकि गाइडेंस के लिए इसमें इंटरनल नेविगेशन सिस्टम और सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम जैसे इक्विपमेंटों का इस्तेमाल किया गया है। टारगेट को निशाना बनाने के लिए ये रडार गाइडेंस या फिर इंफ्रारेड सीकर का मदद लेता है। पर दोस्तों, मिसाइलों के जो एक्यूरेसी या फिर सर्कुलर एरर प्रोबेबिलिटी होता है, उसे लेके दावा ये है कि इन मिसाइलों के मामले में ये करीबन पाँच से दस मीटर है। मतलब अगर पाँच से दस मीटर के रेडियस का एक निशाना बनाया जाए तो उसमें हिट करने का इस मिसाइल का कैपेबिलिटी फिफ्टी फिफ्टी होगा, जो पहले ही साबित करता है कि ऐसे मिसाइल एक हाईली मैन्यूवरेबल जहाज को निशाना बनाने में काफी ज्यादा अक्षम है। पर इन मिसाइलों को लेके China का दावा ये है कि ये एक सुपरसोनिक मिसाइल है। और दोस्तों China और Pakistan के तरफ से ये दावा इंडिया के ब्रह्मोस मिसाइलों को काउंटर करने के लिए किया जाता है। पर दोस्तों दावा और सच्चाई में काफी ज्यादा फर्क है। China के तरफ से जहां पे इसे सुपरसोनिक मिसाइल के हिसाब से दावा किया जाता है तो वहीं पे इंडिया का ब्रह्मोस हकीकत में एक सुपरसोनिक मिसाइल है। दोस्तों China द्वारा इस मिसाइल को सुपरसोनिक बनाने के लिए काफी ज्यादा पापड़ बेला गया और उससे मिसाइल के रफ्तार तो बढ़ाना पॉसिबल हो पाया, लेकिन मिसाइल के कैपेबिलिटी इतना ज्यादा घट गया कि इसे किसी तरीके के एंटीशिप या क्रूज मिसाइल नहीं कहा जा सकता। दोस्तों वैसे भी मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ कि ये असल में एक बैलिस्टिक मिसाइल के जैसे ही हरकत करता है और दोस्तों China के द्वारा बनाया गया टेक्नोलॉजी ऑलरेडी साबित भी कर चुका है। China द्वारा इसमें एयर ब्रीदिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल ना करते हुए सॉलिड फ्यूल का इस्तेमाल किया गया और इस तरीके का मोटर का इस्तेमाल किया गया जो बेसिकली बैलिस्टिक मिसाइल में होता है, जहाँ पे क्रूज मिसाइल हवा से ही एयर को लेता है और लिक्विड फ्यूल के मदद से चलता है और उस वजह से मिसाइल को मैन्यूवर करना भी काफी आसान होता है। तो वहीं पे China के ये मिसाइल ऐसा करने में अक्षम है और मैन्यूवरेबिलिटी के नाम पे इसके पास कुछ भी नहीं है। दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि मिसाइल को रफ्तार देने के लिए China के द्वारा और एक टैक्टिस अपनाया गया और वो टैक्टिस है मिसाइल को हाई ऑल्टीट्यूड से लॉन्च करना। बेसिकली इन मिसाइलों को 26,000 से 30,000 फीट के ऑल्टीट्यूड से ही लॉन्च किया जाता है, जो मिसाइल के डिटेक्ट होने के चांसेस को काफी हद तक बढ़ा देता है। दोस्तों क्रूज मिसाइल के मामले में आप लोग सी स्क्रीमिंग जैसे शब्द का भी जिक्र कई बार सुने होंगे और सी स्क्रीमिंग मतलब एक ऐसा टेक्निक होता है जिसके मदद से मिसाइल समुन्द्र के सतह के बराबर उड़ान भरता है, जिससे मिसाइलों को डिटेक्ट करना लगभग नामुमकिन होता है। और इसी वजह से ज्यादातर एंटी शिप क्रूज मिसाइलों को एयरक्राफ्टों के द्वारा काफी लो ऑल्टीट्यूड से ही लॉन्च किया जाता है, जबकि Pakistan के मिसाइल को इतने हाई ऑल्टीट्यूड से लॉन्च किया जाता है कि ये लॉन्च होने के बाद ही डिटेक्ट हो सकता है। और दोस्तों उसके ऊपर मिसाइलों के पास मैन्यूवरेबिलिटी का कैपेबिलिटी ना होने की वजह से आप समझ सकते होंगे कि इन मिसाइलों के लिए मूविंग टारगेट को निशाना बनाना कितना ज्यादा मुश्किल होगा। अब दोस्तों चलिए जानते हैं कि Pakistan तो इतना कुछ दावा करता है, लेकिन इन मिसाइलों को रोकने के लिए भारत के पास जो क्षमता है उसका काउंटर Pakistan के पास कहां से आएगा। इंडियन नेवी के aircraft carrier हो या फिर बड़े आकार का डिस्ट्रॉयर, इन जहाजों के पास बेहतरीन एयर डिफेंस कैपेबिलिटी होता है। इंडियन नेवी के सभी आधुनिक डिस्ट्रॉयर और aircraft carrier के पास बराक एट जैसे सरफेस टू एयर मिसाइल है जो 100 किलोमीटर दूर से ही किसी भी हवाई टारगेट को निशाना बना सकता है, जबकि इस तरीके के जहाजों के ऊपर आधुनिक एयर सर्च रैडर और ओवर द हॉरिजन रैडर होता है जो कई सौ किलोमीटर दूर से ही दुश्मन के एयरक्राफ्टों को और मिसाइलों को आसानी से ट्रैक कर सकता है। जबकि इंडिया के ये जो बराक एट मिसाइल है इसे लेके चाइनीज मीडिया में भी कई बार बताया जा चुका है कि भारत के मिसाइलों के पास चाइनीज एंटीशिप क्रूज मिसाइलों को काउंटर करने का तो क्षमता है, लेकिन China के पास भारत के ब्रह्मोस मिसाइलों को काउंटर करने का क्षमता नहीं है। इवन दूसरे तरफ अगर इंडियन नेवी के aircraft carrier को देखें तो इसमें MiG-21 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया जाता है, जो twin engine multi role medium weight category का फाइटर एयरक्राफ्ट है और इनके पास भी beyond visual range air to air capability है। ऐसे मौके में China के बनाया हुआ जंग फाइटर जब चाइनीज और एक जंग मिसाइल को लेकर उड़ान भरेगा और हाई ऑल्टीट्यूड मतलब छब्बीस हजार फीट के ऊंचाई से मिसाइल को सिर्फ 100 से 250 किलोमीटर रेंज के अंदर दागने का कोशिश करेगा, तो सोचिए इन्हें डिटेक्ट करना और इनके पीछे फाइटर एयरक्राफ्टों को भेजना कितना ज्यादा आसान होगा। दोस्तों इंडिया के एयरक्राफ्ट कैरियरों से Pakistan का इसीलिए भी फटता है क्योंकि 1971 में इंडिया के एकमात्र एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रांत द्वारा Pakistan को जिस तरीके से सबक सिखाया गया था, शायद वो Pakistan आने वाले कई सदियों तक ना भूले। इवन ये बात कहना भी गलत होगा क्योंकि आने वाले सदियों में Pakistan रहेगा कि नहीं ये भी डाउट है। जिस तरीके का Pakistan का इकोनॉमिक सिचुएशन है और जिस तरीके से Pakistan के अंदर हालत बना हुआ है, उससे संभावनाएं तो कुछ और ही लग रहा है। पर दोस्तों इंडियन नेवी के एयरक्राफ्ट कैरियर हो चाहे डिस्ट्रॉयर हो, इसके कैपेबिलिटी को काउंटर करने का क्षमता ना ही Pakistan के पास है और ना ही China से उधार में लिया हुआ हथियार के द्वारा Pakistan ये क्षमता का भी हासिल कर पाएगा। ऊपर से दूसरे तरफ भारत जिस तरीके से एयर डिफेंस सिस्टम को मजबूत बनाया गया है और बराक एट के बाद अब इसका एक्सटेंडेड रेंज के ऊपर काम किया जा रहा है, इससे आप समझ सकते होंगे कि आने वाले समय में इंडियन नेवी के जो कैपेबिलिटी है वो और कितना हद तक आगे बढ़ेगा। जबकि दूसरे तरफ एक ही एयरक्राफ्ट कैरियर ने Pakistan का जो हालत बनाया था वो अब दो एयरक्राफ्ट कैरियर होने के बाद क्या हो सकता है उसका भी अंदाजा आप सब लोगों को लग गया होगा। इंडियन नेवी के दूसरा एयरक्राफ्ट कैरियर मतलब आईएनएस विक्रांत भी लगभग तैयार हो गया है और सी ट्रायल के बाद माना जा रहा है कि इस साल के अंत तक ये एयरक्राफ्ट कैरियर भी इंडियन नेवी में ऑपरेशनल हो जाएगा। और ऑपरेशनल होने के बाद इंडियन नेवी के पास दो कोस्ट में दो बड़े आकार के एयरक्राफ्ट कैरियर होगा, जबकि तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर मतलब आईएनएस विशाल को लेके भी इंडिया अपने प्लान को लगभग तैयार कर चुका है। और दोस्तों अब यही बातों को सोच सोच के पाकिस्तानी जनरल का पसीना भी छूट रहा है और पैर भी कांपना शुरू हो चुका है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।